तो स्टूडेंट्स, ये क्लास फोर्थ की बुक है ये, और इस बुक से आज हम पढ़ेंगे। हमारा जो टॉपिक है आज का वो है हमारा Roman Numerals. यह रहा हमारा टॉपिक, और इसके जो क्वेश्चंस हैं ये मैं आपको कंप्लीट करा देता हूँ, और बेसिक चीज़ें जो रोमन से रिलेटेड हैं आज वो आपकी सारी क्लियर करा दूंगा। जो भी प्रॉब्लम्स आपको आती है Roman Numerals को सॉल्व कर, सॉल्व करने में, वो आज मैं आपको क्लियर कर दूंगा। तो वीडियो पर बने रहिए। तो फटाफट से हम इसको देख लेते हैं। तो देखिए ये जो टेबल हमारी बनी हुई है, इसको आपको सबसे पहले आपको इसको याद करना है। सबसे पहले इसको ध्यान से देखना है कि एल जो फिफ्टी सी और ये डी फाइव हंड्रेड एम थाउजेंड, ये जो, जो भी है आपको इसको ध्यान में रखना है, क्योंकि ये आगे क्वेश्चंस में बहुत हेल्प करेंगे आपकी। तो इनको आप ध्यान से देख लीजिए, बहुत हेल्प करेंगे। ये जो एग्जांपल्स दिए हैं ये भी आप देखिए, ये इसको मैं देख करा देता हूँ आपको। ये क्वेश्चंस देखिए इस तरीके से होते हैं। ये जो लिखा हुआ है टेन प्लस टेन ट्वेंटी, जैसे हम ऐड करते हैं उसी प्रकार हम सिंपली रोमन को भी ऐड करते हैं। जैसे हम नंबर्स को ऐड करते हैं वैसे ही हम रोमन को ऐड करते हैं। कैसे करते हैं देखिए मैं आपको बताता हूँ। इस क्वेश्चन को यहाँ पर लिख लेता हूँ। ये रहा हमारा क्वेश्चन। यहाँ पर जो टेबल बनी हुई है ये ध्यान से देखिए, ये जो न्यूमरल की टेबल बनी हुई है और इधर है Roman न्यूमरल। तो यहाँ पर जो न्यूमरल्स लिखे हुए हैं वो मैं लिख देता हूँ। जैसे सेवन का हमको बनाना है तो सेवन हम कैसे लिखते हैं, फाइव प्लस टू में। अब फाइव प्लस टू में लिख दिया तो उसके बाद जो हमें रोमन बनाना है तो सबसे पहले फाइव का जो रोमन होता है वो यहाँ पर लिख लेते हैं। फाइव का रोमन क्या होता है, वी। हम इस तरीके से लिखते हैं रोमन में, वी ये लिखा है। देखिए फाइव का हमारा वी प्लस, उसी प्रकार हम टू का जो रोमन हम लिखेंगे वो होता है हमारा ये सेकंड, इस तरीके से लिखते हैं रोमन में। तो हम यहाँ पर लिख देते हैं टू रोमन। अब ये रोमन लिखने के बाद जैसे हम ऐड करते हैं वैसे हम इसको ऐड कर देते हैं। इस तरीके से ये सेवन का रोमन तैयार हो गया। तो इस तरीके से सेवन का रोमन ये हो गया। अब अगला जो है वो है हमारा सिक्सटीन। सिक्सटीन को सबसे पहले हमें सिंप्लीफाई करके तोड़ना पड़ेगा छोटे छोटे टुकड़ों में। कैसे, देखिए जैसे कि हमारा नंबर है, हम इसको तोड़ें अगर हम, तो हमारा नंबर टेन है। टेन में हम फाइव ऐड करेंगे तो हमारा फिफ्टीन होता है, हम उसमें वन और ऐड करेंगे तो हमारा हो जाएगा सिक्सटीन। अब सबसे पहले यहाँ पर टेन लिखा है तो टेन का जो रोमन होता है वो क्या होता है, एक्स। एंड सपोज दैट फाइव का रोमन होता है वी और वन का ये होता है, तो इसको हम ऐड करके लिखेंगे एक्स वी आई इस तरीके से। ये हो गया हमारा सिक्सटीन का रोमन। अब आगे जो है इसको देखते हैं फोर्टी को। ये जो है फोर्टी का आप ध्यान से समझिएगा। इसके लिए क्या करना पड़ेगा, फोर्टी को सबसे पहले हम इसको माइनस करके लिखते हैं। जैसे कि फोर्टी को हम लिखेंगे, इसको कैसे माइनस कर सकते हैं, जैसे फिफ्टी, फिफ्टी में से हम माइनस टेन, टेन सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमें फोर्टी मिलता है। अब ये बन गया हमारा। तो फिफ्टी का जो रोमन होता है वो क्या होता है हमारा, फिफ्टी का जो रोमन होता है वो हमारा होता है ये एल, एल होता है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं एल। तो फिफ्टी का रोमन एल हो गया, यहाँ पर हम एल इसको लिख देते हैं, और माइनस टेन का जो रोमन होता है एक्स होता है, ये होता है एक्स, हम यहाँ पर लिख देते हैं एक्स, तो ये हो जाएगा हमारा एल माइनस एक्स। तो इसको हम किस तरीके से लिखते हैं, एल माइनस एक्स को हम लिखते हैं सीधा करके, अगर हम इसको लिखें तो एक्स हमारा पहले आएगा, एल यहाँ पर बाद में आएगा, तो ये हो गया एक्स एल, ये होता है हमारा फोर्टी का रोमन, इस तरीके से। तो फोर्टी का रोमन में हम कहते हैं एक्स एल। बाकी ये जो बीच में जो क्वेश्चन है ये सब सेम है, आप इनको ट्राई करके देखिए और मुझसे पूछ सकते हैं, आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, मैं आपको बता दूंगा। ये है नाइन्टी नाइन का, इसके लिए क्या है नाइन्टी नाइन लिख दिया हमने यहाँ पर। अब यहाँ पर इसको लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस टेन होता है हमारा नाइन्टी। इसको मैंने क्यों लिखा, क्योंकि नाइन्टी को हम लिख सकते हैं हंड्रेड माइनस टेन में। सबसे पहले हमें इसे नाइन्टी में चेंज करना, उसके बाद हम इसको ऐड करते हैं। नाइन्टी में हम कितने ऐड करेंगे, नाइन्टी नाइन हो जाए, प्लस नाइन, इसको ऐड कर दिया। सबसे पहले हंड्रेड का क्या होता है, वो होता है हमारा सी, तो हंड्रेड का सी होता है, यहाँ पर लिख लेते हैं, यहाँ पर सी माइनस लगाए तो माइनस लगा देंगे। टेन का क्या होता है, अभी मैंने आपको बताया एक्स होता है, और नाइन का हमारा क्या होता है आई, आई एक्स, नाइन का होता है हमारा आई एक्स। तो ये हो गया हमारा C minus X plus I X. अब जैसे मैंने एल माइनस एक्स को एक्स एल लिखा था, उसी तरह मैं सी माइनस एक्स को क्या लिख सकता हूँ, एक्स सी, बिल्कुल ऊपर की तरह लिख दिया, और ये आई एक्स ऐड कर दिया तो हमारा हो गया एक्स सी आई एक्स। तो ये हमारा नाइन्टी नाइन का हो गया, इसे मैंने ऐड कर दिया है तो ये नाइन्टी नाइन का रोमन हो गया। तो इस तरीके से हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। जैसा मेथड मैंने बताया वैसे आप अप्लाई कीजिए।
अब स्टूडेंट्स हमारी एक्सरसाइज है थ्री पॉइंट वन, इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है हमारा ट्वेंटी नाइन। इसको हम देख लेते हैं ट्वेंटी नाइन को कैसे हम रोमन में लिखना है। तो यहाँ पर फर्स्ट का ये जो है वो हम लिख लेते हैं ट्वेंटी नाइन। तो ट्वेंटी नाइन को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये ट्वेंटी को तोड़ लेते हैं। ट्वेंटी, ट्वेंटी का क्या होता है हमारा, ट्वेंटी का टेन का होता है एक्स, तो ट्वेंटी का हो जाएगा हमारा एक्स और एक्स, डबल एक्स हो जाएगा। अब यहाँ पर ये हो गया। अब नाइन का होता है हमारा आई एक्स, जिसे हम ट्वेंटी प्लस नाइन करते हैं उसी प्रकार हम इसके जो रोमन हैं जो निकल के आए हैं उसको हम जोड़ देते हैं एक्स एक्स आई एक्स, ये हो गया हमारा ट्वेंटी नाइन का। तो इसी तरीके से और भी क्वेश्चन है, तो बच्चों इनको करके देखना, ट्राई करना इन सब क्वेश्चंस को, और ये सारे क्वेश्चंस आपको करने हैं बाकी। और कमेंट करके बताइए आपको जो भी टॉपिक, जो भी क्वेश्चन आपको चाहिए आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिए। Thank you students.